सरकटे के बारे में हम क्या जानते हैं? सरकटे का सर कटा हुआ है पॉलिविट में होने वाला है फिर से एक बड़ा क्लैश जिसमें एक नहीं, दो नहीं, बल्कि चार-चार फिल्म में क्लैश हो रही हैं भाई हापे क्या हो रहा भाई? भाई माना लॉंग वीकेंड है 15 पर पर इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि पबलिक थीटर्स में ही पड़ी रहेगी जितनी पिच्चर रिलीज करोगे हो सब देख डालेगी ये बड़ी अच्छी बात कही है आप अक्षे कुमार, राजकुमार, राओ, जौन अब्रेहम जब एक साथ भिड़ेंगे तो आप किसके साइट चुनेंगे? लेकिन मुझे सबसे ज़ादा डर अक्षे कुमार के लिए लग रहा है क्योंकि इस साल उनकी दोनों फिल्में फ्लॉप रही लास्ट वाली सर्फिरा रीमेक होनी की वज़ा से ज़ादा नहीं चली और अब सुनने में आया है कि ये नेक्स्ट वाली भी रीमेक ही है भाई, मेडिया रिपोर्स तो यही कह रही है बाखी अब तो मान लो, क्योंकि लाइन से ये जो फ्लॉप गई है ना आपकी अब तो कम से कम समझ जाओ कि कहीं तो गडबड है वैसे आप इस मेगा क्लैश से कितना खुश है और स्त्री टू, खेल-खेल में, वेदा या फिर डबल स्मार कौन से फिल्म इस क्लैश में बाजी मारेगी? मुझी कॉमेंट करके बताएं और कौन से फिल्म का बस and success rate जादा है और अक्षे कुमार की फिल्म कौन से फिल्म का रीमेक है that I'll tell you in this video हाई मैं हूँ साक्षी जोहान और आप देख रहे हैं अनकाट इंडिपेंडेंस डे 2024 पर बॉलिवुड का मैदान गर्म है अक्षे कुमार की खेल खेल में शुरद्दा कपूर एंड राजकुमार राओ की स्त्रीटू और जॉन अब्रहम की वेदा और साथ में साउत की डबल स्मार्ट भी रिलीज हो रही है देखो ये क्लैश ना इस साल का सबसे बड़ा क्लैश है in terms of number of films क्योंकि वीकेंड चाहे कितना भी लंबा हो लेकिन चार फिल्में एक साथ तो काफी जादा है और इस हिसाब से तो इन फिल्मों को number of screens and number of shows भी कम ही मिलेंगे क्योंकि इस बार divide भी चार फिल्मों के बीच हो रहा है तो पहला तो घाटा यहीं पर हो गया दूसरा point कि भाई एक हफ़ते में कोई जादा से जादा आईनि जादा से जादा दो फिल्में देख लेगा और दो भी मैं ही जादा बोल रही हूँ क्योंकि एक बार के फिल्म देखने में ही 1500 कम से कम खर्च हो जाते है पॉकिट कभी तो देखना पड़ेगा ना यार अब अगर बस के उपर जाएं तो honestly आप ही बताओ कि आपको इन चारो फिल्मों में से कितने फिल्मों के बारे में पता था और किसका कितना बस आपने देखा क्योंकि ते वो मेरे कोर्डिंग खेल खेल में का तो एक ही पोस्टर आया है उसके सिवा कुछ भार ही नहीं आया है और वेदा को लेकर जब उसका टीजर रिलीज हुआ था था थोड़ी बहुत बाते हुई थी बाकि किसी का कोई ऐसा खास इंट्रेस दिखा नहीं मुझे इस फिल्म में हाँ लेकिन स्ट्रीडू को लेकर काफी ज़ादा हला है हर तरफ और इस फिल्म से लोगों को उमीदे भी बहुत ज़ादा है क्योंकि obviously इसके first part में कमाल जो कर दिया था और वो फिल्म काफी ज़ादा successful भी रही तुम्हारी भूतिया girlfriend एक fantasy है एक fantasy नहीं है सच्ची महबत है हम आई And now, स्ट्रीडू का trailer is much bigger and better जबकि खेल खेल में की बात करूँ तो इसका एक poster काफी पहले release हुआ था जिसमें नजर आएगे अक्षी कुमार, ताफसी पन्नू, फरदीन खान, वानी कपूर, एमेवर्क, आधित्यसील and प्रग्या जैसवाद काफी लंबी कास्ट है, काफी अच्छी कास्ट भी है हैपी भाग जाएगी और पती पत्नी और वो जैसी फिल्में दी है, क्योंकि बहुत जादा great नहीं थी, but again, yes, देखते हैं बागी सुनने में तो ये भी आ रहा है कि ये फिल्म भी साउत की ही एक फिल्म का रीमेक है मोहलाल सर की 12th man फिल्म का रीमेक इस फिल्म को बताया जा रहा है अब अगर ये रीमेक हुई, तो भाई पबलिक न अब जलना जाएगे क्योंकि अक्षे गुमार खुद ही अपने पहरों पर खुलाड़ी माणने का काम जो कर रहे है एंड नेक्स काम वेदा, जोरा ब्रैम और शर्वरी स्टारा वेदा भी सेम डे पर ही रिलीज हो रही है पहले ये फिल्म 12 जुलाई को अक्षे कुमार के साथ क्लैश करने वाली थी वहां से डेट आगे खिसकाई तो यहां तीन फिल्मों के बीच आकर अडग गई इससे अच्छा होता कि तब ही रिलीज कर देते उस फिल्म से वैसे भी इतना फर्क नहीं पड़ता वो खुद ही नहीं चलता रही है वैसे मुझे याद आया कि कितना अजीब नहीं लगेगा कि सरफिरा जब OTT पर आएगी तो लोगों के पास आप्शिन होगा कि सूरे वाली देखे या फिर अक्षे वाली क्योंकि दोनों ही exact same तो है वैसे आप बताएं कि आपके हिसाब से कौन सी मूवी की नईया पार लगेगी इस क्लैश में और आप कौन सी फिल्म के लिए जाद एक्साइटिन है स्त्री टू, वेदा, डबल स्मार्ट या फिर खेल खेल में मुझे कर्में करके बताएं and yes, do not forget to subscribe our channel you can also follow me on instagram मेरा instagram handle है whatsappsakshi please like and share this video आप देख रहे थें अगाट